जय हिंद दोस्तों, आप लोगों के लिए बहुत बड़ी न्यूज़ है। प्लीज़ वीडियो पे बने रहिएगा क्योंकि ये railway की तरफ से एग्जाम कैलेंडर जारी हो गया है। कब कौन सी वैकेंसी आएगी, अभी आज रात में ही न्यूज़ आई है और सुबह तक आप शायद वीडियो देख रहे होंगे, तो प्लीज़ वीडियो बने रहिए। ये देखिए हम क्या किया, गूगल में हमने railway रिक्वायरमेंट बोर्ड टाइप किया है और उसके बाद यहाँ से हम दिखाते हैं आप, क्योंकि डायरेक्ट नोटिस दिखाएंगे तो वो एडिटेड भी कभी-कभी मिल जाती है। तो ये rrb के है और सभी rrb जोन में, तो हमको यहाँ लगभग आते हैं तो कहाँ गुवाहाटी वाले में चलते हैं, यही इसी में हम पाए थे। तो ये देखो गुवाहाटी, गुवाहाटी के होम साइट पे आ गए हैं, ठीक। ये देखो गुवाहाटी बोर्ड का है। तो ये देखो यहाँ पहले ही शुरू में ही देख रहे हैं दो फरवरी, दो फरवरी 2024 को ये annual calendar for RRB requirements, ठीक। अब यहाँ देखते हैं क्लिक करके कि ये लोग क्या निकाले हैं, क्योंकि अभी तक एलपी की वैकेंसी जब तक नहीं आई थी कोई नोटिस नहीं आ रही थी। एलपी वैकेंसी आने के बाद इतना बवाल होने के बाद ये, ये लोग नोटिस पे नोटिस, नोटिस पे नोटिस दिए जा रहे हैं और हम लोग को बस बहला फुसला रहे हैं। चलिए अच्छी बात है, कैलेंडर आ गया है, दिखाते हैं क्या है कैलेंडर। ये देखते हैं हम लोग, यहाँ आते हैं, ये कैलेंडर है government of India, ministry of railway, railway recruitment board, annual calendar for RRB requirements. ये वार्षिक कैलेंडर है rrb रिक्वायरमेंट के लिए। अब ये मेंशन नहीं है कि ये 2024 के लिए है कि आगे भी ऐसा होगा, क्योंकि ये चुनावी वर्ष है, इसमें तो हमको लॉलीपॉप दिया जा रहा है। हो सकता है अगले साल भी यही फॉलो हो, यही मान के हम चल रहे हैं। अच्छी बात है, इन्होंने कैलेंडर दे दिया क्योंकि तैयारी करने में बड़ी आसानी होगी। और वैकेंसी तो खैर बहुत ज़्यादा नहीं दिए हैं, अभी जो एलपी आई है 5696 इतनी आई है। और ये अभी नोटिस आ गई है जनवरी टू मार्च में, ये इसका मतलब कि फाइनल होगा क्या होगा, ये वैकेंसी देंगे, एग्जाम होगा, इसका फाइनल भी हो जाएगा। ऐसा है जनवरी से मार्च में, इतनी जल्दी अगर हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। बाकी देखते हैं, जनवरी टू मार्च एलपी के लिए निकाल दिया कि ये नोटिस देंगे, और अप्रैल, मार्च के बाद अप्रैल आता है ना, अप्रैल मई जून, हर वैकेंसी के लिए 3 महीने आ इन्होंने निकाल के बढ़िया एकदम पैटर्न में दे दिया है कि लो अब इसको देखते रहो। तो अप्रैल से जून टेक्नीशियन के लिए दे दिया है, ठीक। तो ये एलपी है, टेक्नीशियन हो गया। और जुलाई सितंबर, जून के बाद जुलाई अगस्त सितंबर, देखो हर में तीन तीन महीने अपना किए हैं ये लोग। चलिए, तो ये एनटीपीसी, ये क्या है, का है एनटीपीसी, ठीक। लोग सोचते हैं एनटीपीसी क्या, non technical popular category graduate, ये अलग अलग अब एग्जाम होगा, ग्रेजुएट लेवल का अलग होगा और non technical NTPC under graduate मतलब ट्वेल्थ वालों का अलग होगा। ये लेवल टू थ्री में आता है, ये फोर फाइव सिक्स में आता है ग्रेजुएट लेवल। और इसी में जुलाई से सितंबर में ही, जुलाई से सितंबर में ही जूनियर इंजीनियर पैरामेडिकल इनका भी होगा। और उसके बाद जो सबसे बड़ी वैकेंसी का बच्चे वेट करते हैं ये होता है लेवल वन ग्रुप डी, ये अक्टूबर से दिसंबर, ये, ये का का है ग्रुप डी का, और ग्रुप डी का अक्टूबर से दिसंबर के बीच में होगा। बाकी आप लोग पूरा कैलेंडर देख ही लिए हैं और समझ ही लीजिए, तैयारी करते रहिए आप लोग। और अच्छी बात है कि एग्ज़ाम लगातार होते रहेंगे, जो सब में एलिजिबल हैं, अच्छी बात है। बाकी हमको पता तो रहेगा कि हमारा एग्ज़ाम कब है और हम कब से रेडी हो जाएं। यहाँ तो पता ही नहीं रहता कि आज होगा कल होगा कि हमारी शादी के बच्चों के बाद होगा। तो ऐसा तो था, अभी ठीक है, अगर ऐसा हो जाए, संभव है, चुनावी वर्ष है, इसके लिए अगर कहा जा रहा है तो गलत बात है। अगर हर साल ऐसा होगा तो बहुत अच्छी बात है। और बाकी एएलपी की वैकेंसी कम आई है, ये बातें दबाने के लिए इतना जल्दी जल्दी नोटिस आई है, और ठीक है, लेकिन क्या कर सकते हैं, संतोष करिए नोटिस से। और I hope आप लोगों को ये नोटिस अच्छी लगी होगी और आप लोग अपनी तैयारी में जुट जाएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि एएलपी के लिए हम लाइव डिस्कशन कराने वाले हैं। और मित्रों को शेयर भी कर दीजिए, क्योंकि जब लाइव आएंगे तो सभी लोग साथ में हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पढ़ेंगे और उसका ही सोलूशन निकालेंगे और उसी पे हम डिस्कशन करेंगे। इसी के साथ हम अपनी वीडियो ख़त्म करते हैं। जय हिंद।